Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप सभी कैंडिडेट्स को पता है कि SGPGI की तरफ से नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी की नोटिफिकेशन ऑलरेडी जारी की जा चुकी है और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने यहाँ पर I hope कि यहाँ पे आवेदन भी कर दिया होगा। लेकिन जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वो जल्द से जल्द यहाँ पर आवेदन कर दें। और कितनी पोस्ट यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, नर्सिंग ऑफिसर की 905 पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है। तो बहुत ही बड़ी संख्या में यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट निकाली गई है। तो बहुत ही सुनहरा और अच्छा अवसर आप सभी कैंडिडेट्स के पास है, क्योंकि ये ऑल इंडिया वैकेंसी भी है पहली चीज़ तो, इसलिए यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से हो, किसी भी स्टेट का आपके पास रजिस्ट्रेशन हो, बशर्ते आपके पास रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, पीबीबीएससी कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, जीएनएम कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने इसमें से कोई भी कोर्स किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इन 905 पदों के लिए जो यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, इसमें अच्छे खासे फॉर्म ऑलरेडी पड़ चुके हैं और अभी भी यहाँ पे लास्ट डेट नज़दीक आ रही है। तो ऐसे में जिन भी कैंडिडेट्स ने अप्लाई नहीं किया है वो जल्द से जल्द अप्लाई कर दे, क्योंकि परमानेंट वैकेंसी है और सेंट्रल गवर्नमेंट की ये वैकेंसी रहने वाली सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी यहाँ पे है। तो बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी भी आपकी रहने वाली है। तो आज इस वीडियो में हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस इस वीडियो में देने वाले हैं, जिसमें कि आपको बताएंगे इसका पेपर का लेवल कैसा रहता है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी इसमें, एग्ज़ाम का मोड क्या रहेगा, एग्ज़ाम किस लैंग्वेज में होगा और कब तक होगा होगा एग्ज़ाम, या इसकी परीक्षा कब तक होनी है, कब तक हो जाएगी एग्ज़ाम, एक अप्रॉक्स डेट क्या रहेगी, किस मंथ में एग्ज़ाम होगा, इसकी जानकारी देंगे। आंसर की आएगी या नहीं आएगी इसकी भी जानकारी देंगे। SGPGI और rml IMS यानी कि doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences जो है, इन दोनों में से कौन सा बेस्ट रहेगा, कितने लोग वेटिंग लिस्ट में रहते हैं। तो आप सभी कैंडिडेट्स को पता है कि rml IMS की तरफ से भी 400 प्लस पदों पे वैकेंसी निकाली गई है, तो उसमें भी काफ़ी सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें, क्योंकि वो भी ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है। तो इन दोनों में बेस्ट कौन रहेगा इसके बारे में भी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, एक एक चीज़ यहाँ पर हम क्लियर करेंगे और सारी चीज़ आपको यहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशन की ओर लेकर चलेंगे, जो मेन इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसकी इन्फॉर्मेशन देंगे, फिर एक एक पॉइंट यहाँ पे क्लियर करेंगे। तो फ्रेंड्स चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। और नोटिफिकेशन में जाने से पहले अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं अपडेट पर।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन मैंने ओपन कर ली है। Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science Raebareli Raebareli road Lucknow की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, यानी कि SGPGI की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी जो निकाली गई है। इसके लिए आवेदन यहाँ पे अभी ओपन है, तो आप लोग यहाँ पे ऑलरेडी आवेदन कर चुके हैं। कुछ कैंडिडेट ने अभी नहीं किया होगा तो वो भी जल्द से जल्द कर दें। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग ज़रूर होगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। काफ़ी सारे डाउट्स आप लोगों को होते हैं, वो डाउट्स इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं, तो इसलिए इसको लास्ट तक ज़रूर देखें। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट की Detail आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो रिक्रूटमेंट नंबर क्या है, एडवर्टीजमेंट नंबर, वो भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और इसकी जो लास्ट डेट और ऑनलाइन स्टार्ट डेट क्या रखी गई थी, आप देख सकते हैं पाँच जनवरी से स्टार्ट है और पच्चीस जनवरी इसकी लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है। तो बीस जनवरी यहाँ पे हो गई है, तो बीस जनवरी हो गए, केवल पाँच दिन आपके पास यहाँ पे बचे हैं। तो पाँच दिन में अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई ज़रूर करें। क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी है कि बीएससी नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, पीबीबीएससी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, जीएनएम है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर जीएनएम वाले कैंडिडेट्स के साथ एक चीज़ ये है कि यहाँ पे टू इयर्स का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का। तो जीएनएम के जितने भी कैंडिडेट्स हैं, अब ये चाहे वो जो कर चुके हैं उन वो हों या फिर जो नए कैंडिडेट्स हैं, वो सभी ये चीज़ देख सुन लें। अच्छी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट सामने निकल के आ रहा है। अब जितनी भी अच्छी वैकेंसीज होती है उनमें मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस मांगा जाता है, वो भी दो साल का। तो जो भी कैंडिडेट्स जीएनएम कंप्लीट करें या जो कर चुके हैं, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में ही अपना जॉब करें, जिससे वहाँ को उनसे उनको फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस मिल सके और दो साल का एक्सपीरियंस ले, इसके बाद ही यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो ऐसे में जीएनएम कैंडिडेट्स के लिए लर्न करने वाली चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी आप ट्रेनिंग करें तो मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में ज्वाइन करें, किसी छोटे मोटे ऐसे हॉस्पिटल में ज्वाइन न करें जिसकी वजह से आपको बाद में एक्सपीरियंस की प्रॉब्लम सामने फेस करनी पड़े। तो जीएनएम वाले कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से जीएनएम के काफ़ी सारे कम कैंडिडेट्स हो जाते हैं, इसलिए मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में आप ट्रेनिंग करें और दो साल का एक्सपीरियंस लेकर तब अप्लाई करें। इस, इस तरह से कई सारी भर्तियां निकलती हैं जिसमें ये मांगा जाता है कि मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल और दो साल का एक्सपीरियंस जीएनएम का। बीएससी नर्सिंग, पीबीबीएससी और एन एमएससी वालों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, बट जीएनएम वालों के लिए दिक्कत रह, रहती है, तो उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो पच्चीस जनवरी तक इसकी लास्ट डेट रखी गई, तो पच्चीस जनवरी तक आप लोग आवेदन कर दें। और इसकी जो मैं आपको बता दूं, इसका जो एग्जाम होगा वो सीबीटी बेस्ड यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका रहने वाला है। ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, ऑनलाइन एग्जाम कराया जाएगा। सीबीटी बेस्ड यानी कि ऑनलाइन पेपर जो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वो आपको यहाँ पे देना होगा। इसकी एग्जाम की डेट वगैरह अभी हम आपको बाहर के बताएंगे, इसमें सारी चीज़ें दी गई हैं। ये जो पीडीएफ है इसको एक बार रीड ज़रूर कर लें, सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। अब यहाँ पर जो सबसे पहला पॉइंट था, अभी आपको हम दिखाते हैं यहाँ पर। जो पहला पॉइंट हमारा है वो पेपर का लेवल कैसा रहेगा। तो यहाँ पर हम आपको ना पेपर का लेवल जो है SGPGI का बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहता है। पिछली बार जब भी यहाँ जो पेपर हुए थे उसमें भी काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हालांकि क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, लेकिन उनके हिसाब से पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा टफ नहीं था। पेपर ईजी ही रहा, नॉर्मल ही माना जाए, मॉडरेट टाइप का पेपर आया था, ना तो टफ था ना ही ईजी था, एकदम ऐसा पेपर आया था कि हाँ सभी लोग कर सके। लेकिन इसमें नंबर काफ़ी कम लोगों को मिले, ये थोड़ा सा एक डाउटफुल क्वेश्चन रहता है कि हाँ इतने कम नंबर कैसे मिले, जब पेपर का लेवल भी बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं था तो नंबर कैसे कम मिले। और इसमें ये एक चीज़ और भी देखने को मिलती है, जब इसका पेपर होता है तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ये देखते हैं कि पेपर का लेवल इजी रहा है तो गलतियाँ भी कर देते हैं, लेकिन पेपर का जो लेवल होता है उसको ध्यान में रखते हुए इस बार तैयारी करें। अभी आपके पास थोड़ा टाइम है तो अच्छे से तैयारी कर लें, क्योंकि इसमें आपको हम बताएंगे कि पेपर में जो है कितने परसेंट आपके जो है नर्सिंग से क्वेश्चन आते हैं और कितने परसेंट आपके अदर से क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर आपका जो बताएं पेपर का लेवल के ही बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको क्लियर कर दें कि आपके हंड्रेड क्वेश्चन अगर होंगे तो आपके साठ आपके नर्सिंग से पूछे जाएंगे और चालीस क्वेश्चन आपके जो है अदर जो रहेंगे आपका जी ए जी एस आएगा, मैथ आएगा, इंग्लिश आएगा, उससे रहते हैं। तो इन साठ क्वेश्चन में तो नर्सिंग वालों को कोई दिक्कत नहीं है फेस करनी होती, लेकिन ये चालीस नंबर जो होते हैं इसमें आपको दिक्कत होती है नर्सिंग कैंडिडेट्स के साथ। जो सबसे बड़ी दिक्कत है ये चालीस नंबर का जो पेपर आता है जिसमें कि आपका इंग्लिश ग्रामर आती है और मैथमेटिक्स आती है, जी ए जी एस आती है, रीजनिंग आती है, जो भी आता है, इस चालीस नंबर का जो क्वेश्चन हो, होते हैं इसमें नंबर कम होने की वजह से आप लोगों को नंबर काफ़ी कम रह जाते हैं, इस वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाता है। अब यहाँ पे जो आप लोग कहते हैं कि हाँ नंबर सर पेपर का लेवल इजी रहा है उसके बाद नंबर कहाँ, तो ये जो चालीस नंबर यहाँ पे कम आ, चालीस नंबर का जो पेपर होता है इसमें आप स्कोर कम कर पाते हैं, नर्सिंग के साथ ही दिक्कत आती है, इस वजह से आप लोगों का सिलेक्शन नहीं हो पाता। जो नर्सिंग के साथ साथ इस लेवल इस चालीस क्वेश्चन में भी इसको अच्छा करता है उनका सिलेक्शन यहाँ पर हो जाता है। तो पेपर का लेवल यहाँ पर आपका मॉडरेट टाइप का रहने वाला है। अब बात करें सैलरी की, तो सैलरी कितनी मिलेगी। सैलरी आपको बताएं कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जॉब है, तो यहाँ पर सैलरी भी आपकी बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाली है। कम से कम सिक्सटी प्लस आपकी सैलरी आराम से रहेगी, सिक्सटी टू एट्टी के बीच में आपकी यहाँ पे सैलरी रहेगी, यानी साठ हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार के बीच में आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। तो बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे रहने की फैसिलिटी वगैरह भी आपको आसानी से मिल जाएंगी। SGPGI के अंदर ही काफ़ी सारी मतलब सुविधाएं हैं, वहाँ ट्रांसपोर्टेशन की, रहने की, लिविंग की, खाने पीने की सारी सुविधाएं आपको अंदर ही मिल जाएंगी। प्लस एच आर ए वगैरह भी आपको अच्छा खासा मिलता है। यहाँ पे मेट्रो सिटी हो गई लखनऊ, तो उसका H R A, T A D वगैरह भी जो है वो भी काफ़ी अच्छा आपको मिलता है। इस इस वजह से सैलरी आपकी एट्टी प्लस आपकी जाने की उम्मीद है। सिक्सटी तो आपकी मिनिमम हम बता ही रहे हैं, लेकिन एच आर ए वगैरह सब मिला के आपकी एट्टी प्लस आपकी सैलरी यहाँ पे बनने तो बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी आपकी यहाँ पे रहने वाली है। तो ये बहुत ही अच्छा चांस आप सभी कैंडिडेट्स के पास रहने वाला है। इसके बाद बात करें एग्जाम का भाषा माध्यम क्या रहेगा और परीक्षा कब तक होगी, तो इसके लिए हम आपको पॉइंट दिखा देते हैं जो पीडीएफ यहाँ पे जारी किया गया था नोटिफिकेशन, उसमें एग्जाम की लैंग्वेज लिखी हुई है, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया है पॉइंट नंबर फोर पे, यहाँ पे the medium of computer based test exam will be in English language only. तो आपका पेपर का ले जो होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही केवल लिया जाएगा। ये यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि पिछली बार की भी, भी जो है काफ़ी सारे कैंडिडेट ने ऑब्जेक्शन किया था कि सर इंग्लिश में ही केवल पेपर आया, हिंदी में क्यों नहीं दिया गया। तो यहाँ पर इंग्लिश के लेवल, इंग्लिश लैंग्वेज में ही केवल पेपर होगा, पहले से ही क्लियर है, हर एक चीज़ इस पे SGPGI ने यहाँ पे क्लियर कर दी है कि इंग्लिश लैंग्वेज में ही पेपर होगा, बोथ लैंग्वेज में आपका पेपर नहीं करा जाएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखकर पेपर की तैयारी करें। इंग्लिश थोड़ा सा वीक अगर है तो उसको स्ट्रांग करें, अच्छे से पढ़ना सीखें, अच्छे से लिखना सीखें और उसको स्ट्रांग करें, जिस वजह से आपको प्रॉब्लम ना आने पाए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखें क्योंकि इंग्लिश मोड में ही आपका पेपर लिया जाएगा, इसमें किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं किया जाएगा। अब अगला जो पॉइंट है, एग्ज़ाम कब तक होगा। तो एग्ज़ाम आपका यहाँ की जनवरी 25 जनवरी तक अगर आपका आवेदन होगा तो 25 फरवरी तक आपका वेरिफिकेशन, इसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक होंगे। उसके बाद मान के चलिए आपका एग्ज़ाम मार्च या अप्रैल में पड़ेगा, तो मार्च बीस से मार्च से पच्चीस अप्रैल के बीच में आपका पेपर यहाँ पे कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो अप्रैल से पहले पहले वैकेंसी क्लियर भी हो जाएंगी, ये भी आप मान के चलिए। तो अप्रैल में आपका पेपर होके अप्रैल में ही आपका रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पिछली बार जो हुआ था एग्जाम के दो ही तीन दिन बाद आपके आंसर की जारी रिजल्ट आ गया था। तो आंसर की यहाँ पे नहीं जारी किया, आंसर की भी का भी जो पॉइंट है, आंसर की जारी की जाएगी क्या या नहीं, तो इसमें आंसर की जारी नहीं किया जाएगी, डायरेक्ट आपका रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया जाता है। तो बहुत ही जल्दी यानी दो से तीन दिन मैक्सिमम आपका रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया जाता है। तो आंसर की का वेट आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, तुरंत आपका रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया जाएगा। तो ये तो हो गए सारे पॉइंट। अब अगला जो पॉइंट है कि rml और SGPGI में बेस्ट कौन सा है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि SGPGI यहाँ पे ज़्यादा बेस्ट है। हालांकि rml भी स्टेट गवर्नमेंट का है, ये SGPGI जो है सेंट्रल गवर्नमेंट में आता है। rml जो है UP का है, वो भी आपका UP गवर्नमेंट के अंतर्गत। सैलरी इसकी भी अच्छी है, सिक्सटी प्लस सैलरी आपकी इसमें भी बनेगी, लेकिन SGPGI बेस्ट है आपका। वर्किंग के हिसाब से काफ़ी जो केसेज हैं वो हर जगह से रेफरल होकर केस आते हैं, जो केसेज हर हर जगह नहीं सॉल्व होता वो लास्ट में जाके SGPGI पहुँच जाते हैं। तो काफ़ी अच्छी आपको सीखने को भी बहुत अच्छा मिलेगा। rml में भी बेस्ट है, ऐसा नहीं है कि कोई बेस्ट नहीं है, चाहे rml हो चाहे जो है, लेकिन SGPGI जो है आपका एम्स के लेवल का है। तो एम्स और rml में आप अंतर खुद ही समझ सकते हैं। तो जो एम्स के लेवल का है तो वो तो एक टॉप लेवल पे रहने वाला। तो एस मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा। तो आप सभी लोग कोशिश करें कि SGPGI में जॉब ज़रूर करें। तो ये हो गया अगला पॉइंट जो मैंने क्लियर लिखा था कि SGPGI और rml में कौन सा बेस्ट रहने वाला है। अगला जो पॉइंट है यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने लोग वेटिंग लिस्ट में रखे हैं। तो वेटिंग लिस्ट में आपको बता दें कि अभी जो पिछला एग्जाम हुआ था दो सौ लोगों, दो सौ लोगों के 200 सीट समथिंग थी, उसके लिए जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए उसके बाद भी अभी करीब करीब काफ़ी एक सौ कुछ कैंडिडेट्स का नाम यहाँ पर लिस्ट में शामिल किया गया। वेटिंग लिस्ट यहाँ पे जारी की गई थी। वेटिंग लिस्ट भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं दिखा दूँ। अभी हाल ही में ये वेटिंग लिस्ट यहाँ पे जारी की गई थी। आप देख सकते हैं इकतीस एक दो हज़ार तेईस को आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना है, तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ चालीस इकतालीस लोगों का समथिंग जो है ये वेटिंग लिस्ट जारी हुई थी, इनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराना है। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स वेटिंग लिस्ट में रखे जाएंगे, करीब तीन गुना कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में रखे जाएंगे। तो आप सभी लोग सोच अब यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि जब नौ सौ पाँच वैकेंसी है तो इसका तीन गुना कितना हो जाएगा, तो नौ तक सत्ताईस सौ प्लस कैंडिडेट्स जो है वेटिंग लिस्ट में यहाँ पे रखे जाएंगे। तो बहुत ही अच्छे चांसेस आप सभी कैंडिडेट्स के पास हैं, सिलेक्शन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेंगे कि सिक्सटी जो आपके नंबर है नर्सिंग के वो तो अच्छे से करेंगे ही करेंगे, प्लस जो चालीस नंबर का आपका पेपर होगा ये अच्छे से अगर कर लेंगे तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। इसको फिर कोई रोक नहीं सकता है। अगर चालीस में आप तीस नंबर पैंतीस नंबर ले आए तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड इन वन परसेंट आपका सिलेक्शन यहाँ पर SGPGI में हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पे क्लियर किए हैं। I hope ये थोड़े बहुत डाउट्स आपके क्लियर भी हो गए होंगे। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने अप्लाई नहीं किया वो जल्द से जल्द अप्लाई करें। लास्ट डेट आपकी पच्चीस जनवरी यहाँ पे रखी गई, पच्चीस जनवरी से पहले पहले यहाँ पे अप्लाई कर देना है। ऑल इंडिया वैकेंसी किसी भी स्टेट के हों आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड की है। I hope ये वीडियो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।